शादी टूटने की कई सारी वजहें आपने सुनी या देखी होगी, लेकिन आज तक आपने ये कभी नहीं सुना होगा कि मक्खी की वजह से शादी टूट गई, दुल्हन भाग गई या फिर बेटे की शादी नहीं हो पा रही है। मक्खी को कारण बताकर आज तक शादी टूटने की खबर आपने नहीं सुनी होगी, लेकिन उत्तर प्रदेश के कई सारे गांव में मक्खी के आतंक की वजह से शादी टूटती जा रही है। इस गांव में अगर एक बार कोई गलती से लड़के को देखने आ भी जाए तो दोबारा शादी के लिए बिल्कुल नहीं आता, और अगर किसी तरह लड़की की शादी हो भी जाती है तो शादी के बाद दुल्हन ससुराल नहीं आती है, बल्कि मायके में ही रह जाती है। और अगर लड़कों के शादी के बाद उनकी पत्नियां ससुराल आ भी जाती है तो कुछ समय बाद लड़की अपने मायके वापस चली जाती है। और लड़कियों की ये शर्त होती है कि लड़का अपना गांव छोड़कर कहीं और बस जाए। अब आप बेशक सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा मक्खियों ने क्या कर दिया है जिसकी वजह से इस गांव के लड़कों की शादी नहीं हो पाती है। सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।
यदि आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप टैलेंट मैथमेटिक्स में आइए। यहाँ हम बहुत कम फी में आपको पढ़ा करके मैथ देते हैं। स्क्रीन पे मोबाइल नंबर और एड्रेस दिख रहा होगा, आप फोन करिए और एड्रेस पर विजिट करिए।
उत्तर प्रदेश के हरदोई में एक दो नहीं बल्कि दस गांव ऐसे हैं जहां पर मक्खियों ने अपना आतंक मचा रखा है। यहां पर कोई भी व्यक्ति नहीं आता और अगर एक बार आ भी जाए तो दोबारा आने की गलती बिल्कुल नहीं करता है। यही एक सबसे बड़ी कारण है जिस वजह से यहाँ के लड़कों की शादी नहीं हो पाती है। कोई भी लड़की गांव में बहू बनकर आने को तैयार नहीं होती है। जिन लड़कों की भी शादी हुई है उनकी पत्नियां गांव में रह रहना बिल्कुल नहीं चाहती, बल्कि वो अपने मायके में ही रहती है और ऐसा जिद करती हैं कि लड़का चाहे तो अपना घर छोड़कर लड़की के घर आ सकता है, लेकिन लड़की अपने ससुराल नहीं जाएगी। और अब हालत ऐसी है कि पिछले एक साल से इस गांव में कोई भी शादी नहीं हुई है, क्योंकि गांव में इतनी ज़्यादा मक्खियां आ चुकी है कि लोगों का जीना दुश्वार हो चुका है। जिनका घर इस गांव में है वो तो रहने के लिए मजबूर है, लेकिन बाहर से कोई भी व्यक्ति आकर इस गांव में नहीं रहता, क्योंकि उन्हें अपने आसपास खूब सारी मक्खियां भिनभिनाती दिखाई देती है, जिस वजह से कई सारी बीमारी भी हो रही है। गांव वाले बहुत सारी दवाइयों का छिड़काव भी करवाते हैं, लेकिन कुछ समय तक तो सब कुछ ठीक रहता है, लेकिन फिर मक्खियां वापस गांव में चली आती हैं। इसी कारण यहाँ के लड़कों की शादी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में आ गई है। इस गांव में अपनी बेटी देने के लिए कोई भी तैयार नहीं होता और ना ही कोई लड़की इस गांव में आकर रहना ही चाहती है। गांव वालों से जब इस बारे में बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि 2014 से पहले ऐसा कुछ भी नहीं था। 2014 से पहले गांव की हालत काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी, यहाँ पर इतनी ज़्यादा मक्खियाँ नहीं होती थी। लेकिन उसके बाद यहाँ पर एक कमर्शियल पोल्ट्री फार्म खोला गया, जिसके बाद कुछ दिन तक तो सब कुछ ठीक चलता रहा, लेकिन धीरे धीरे करके इस कमर्शियल पोल्ट्री फार्म की वजह से कई सारी मक्खियां यहाँ पर आने लगी और देखते ही देखते मक्खी की आबादी का एक बड़ा हिस्सा गांव के अंदर आ गया और अब इसका चपेट एक दो नहीं बल्कि दस गांव में फैल चुका है और धीरे धीरे करके आगे भी फैलता जा रहा है। गांव वालों ने बताया कि पोल्ट्री फार्म के नज़दीक जितने भी गांव हैं वहां पर सबसे ज़्यादा मक्खियों का आतंक रहता है। ज़्यादा नज़दीक बढ़ईनपुरवा गांव है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा मक्खियाँ रहती है। इतना ही नहीं बल्कि कई सारी दवाइयों का छिड़काव भी करवाया गया है। प्रशासन से इसकी शिकायत भी कराई गई, लेकिन इस मामले में अब तक कोई भी कार्रवाई प्रशासन की तरफ से नहीं की गई है। अधिकारियों के पास भी शिकायत दर्ज है, लेकिन वो लोग भी इस मामले में कुछ भी नहीं कर रहे हैं। जब अहिरोरी सीएचसी अधीक्षक से बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि मक्खियों से निपटने के लिए कई बार कैंप भी लगाया गया है, लेकिन ये सब करने के बावजूद भी मक्खी की समस्या का अब तक कोई भी निपटारा नहीं हो पाया है। लेकिन हम सब इस ओर बहुत सारी कोशिशें कर रहे हैं। बाकी देखने वाली बात ये होगी कि आखिर कब तक गांव में मक्खियों का निपटारा हो जाता है। मक्खियों की वजह से ही इस गांव में शादी नहीं हो पाती है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।